नमस्कार मैं हूँ शेफाली आप देख रहे हैं दखल लिउस अब खबरें विस्तार से भानु प्रतापुर में विशाल जनसभा को संबोधित करते हुए डॉक्टर रमन सिंग ने कहा कि मैं ये विश्वास दिलाने आया हूँ कि इस बार सरकार बनी तो भानु प्रतापुर का विकास चार गुना होगा देश व्यापी अटल विकास यातरा के तहट डॉक्टर रमन सिंग ने काकेर जिले के भानु प्रतापुर में विशाल जनसभा को संबोधित किया और जिले के विकास के लिए जनता को 179 करोड 91 लाख के विविन विकास कारियों की सौगा दी सियम ने यहां लगभग 68 करोड 55 लाख रुपे के विविन निर्मान कारियों का लोकारपन, भूमी पूजन और शिला न्यास किया जबकि विविन हितगराही मूलक योजनाओं के तहट उनके हातों 2,16,000 हितगराहियों के लिए 101 लाख रुपे से ज्यादा की सामिकरी और अ इस दोरान कॉंगरिस के विकास खोजो अवियान की खिली उड़ाई, उन्होंने कहा कि कॉंगरिस ने केवल गरीवी हटाओ का नारा लगाया है और किया कुछ भी नहीं, सियम ने भानू परतापपुर की महिलाओं को दिये गए आटो रिक्षा का जिक्र करते हुए, कहा कि इससे बेहनों के आत्मे विश्वास में बढ़ोतरी होगी। भी बितरित किया गया है। प्रतापुर में चार गुना विकास की बात की है। दरसल ये जो विकास यात्रा निकल रही, अटल विकास यात्रा ये चनाओ के मद्य नजार रही एक यात्रा है। प्रतापुर में सभा लिए, इसके बाद बस्ताजी लेकर तारःपुर में सभा लिए, जगदरपुर में सभा लिए। जो बारसूर में थे और इसके पहले वो स्ताम को सुक्मा जाएंगे, बीजापुर जाएंगे, तो ये जो लगबग, लगबग, हजार, हजार क्रोड़ सु उपर की योजनाओं का सभा लन्यास करेंगे वो, और कापी कर चुके हैं, इसके लाबा कुछ हिद्गराईयों को जो जैसे तेदुपत्य का बोनस है, धान का बोनस है, उसका भी भटवारा भी किया उन्होंने, तो कुर्मिलाक के मुक्पंत्री जी हर छेत्र में धान सभाँ पहुच रहे हैं, और अपनी अब तक जो लो ने किया है, पंदा और सो में, जो सासन की योजनाओं को संचरा ने जनता का साथ कितना मिल रहा है, जनता का आशिरवाद रमन सिंग पा रहे हैं? मदप्रदेश शाषन के जल संसाधन जनसंपर्क एवं संसधिय कारे मंत्री डॉक्टर नरुत्तम मिश्रा अजदतिया जिले के ग्राम भिल्ला बहुचे, मंत्री डॉक्टर नरुत्तम मिश्रा ने एक करोल बीस लाग की लागत से बनने वाली सड़क का भूमी पुजन किया ग्रामिडों ने उनका पुश्प मालाओं से स्वागत भी किया। सिर्फ नेता गाओं में आते हैं, मैं हर तीन माह मैं आपके पास पहुच ही जाता हूँ, इसलिए मैं सभी उपस्थित जन्समुदाय से निवेदन कर रहा हूँ कि चुनापरचार मैं गाओं मैं नहीं पहुचूँगा, उन्होंने इसके लिए ग्रामिडों से अनुमती मां बागी के देता चुनाओं पर ही आते हैं, तो मैं जावेद हुचरा चुनाओं पर नहीं आऊं तो काम चाहिए आएगा, आद उढ़ा के बताओ यादा, तेरे चिंता आपकी, आपकी चिंता मेरी, मैं भिला आलो आपको ये विस्वास भी दिला रहा हूँ, वचन भी दे र हिर्दाराम जी के शिश सिद्भाव संत समाज के सानिद्ध एवं मार्ग दर्शन में भागवत कथा इस्तल का भूमी पूजन संपन हुआ, संत हिर्दाराम जी की कुटिया के समीप कर्म श्री के संस्थापक एवं विधायक रामिश शर्मा ने भूमी पूजन संपन किया, इस अफसर पर संत हिर्दा राम जी के शिश्यों सहित कर्म श्री के परिवार के समस्त सदस से उपस्तित रहे। इस अफसर परिवार के समस्त समाज के मार्दसन में उनकी उपस्तिती में उनके सानित में संत रदेराम नगर संत जी के कुपिया के समीप यहां संपन हुआ है। आचारी मिर्दुल किसीजी महाराज की भागवत कता संत रदेराम नगर बेरागर में यह तीसरी बार कता का भब यहाईजन है। हजारों लागों की ताज़आत में सुरोता आकर स्रीमत भागवत कता का स्रेवन काम प्राफ्त करते हैं। मैं आज के भूमी पूजन के अफसरपर सभी समाज का हर्दे से दन्रबाद करता हूं, उनको औपरिनाम करता हूं और संपोन भक्त और समाज को आवान करता हूं कि दो अक्टूबर से आईजेट सिर्मत जो भागवत करता है उसमें खुद आएं परिवार के साथ आएं बिग बॉस चाहते हैं कि दमदार आवाज आज से फिर टेलिविजन पर सुनाई देगी सल्मान खान का जलवा और बिग बॉस के घर के विवाद लोगों का मनुरंजन करेंगे बिग बॉस आज रात 9 बचे शुरू होने जा रहा है शो की शुरुबात से पहले सल्मान खान ने गुओ आ में एक खास इवेंट पर बिग बॉस का आगास किया था गौवा में बिग बॉस बारा के लाँच इवेंट के बाद ये समझ नहीं आया था कि मुंबई छोड़ कर इवेंट गौवा में क्यों हुआ लेकिन अब इस बात का खुलासा हो चुका है कि गौवा में शो लाँच करने की बज़े बिग बॉस बारा का आलिशान घर था घर के अंदर की तस्वीरे सामने आई तो पता चला इस बार बिग बॉस 12 का थीम बीच हाउस है हर बार की तरह एक बार फिर ओमंग कुमार ने घर का डिजाइन तियार किया था बिग बॉस हाउस को 300 लोगों ने 60 दिन में तियार किया है बिग बॉस के घर का इंटीरियर इस बार बेहत खुबसूरत है और लग्जरियस भी घर के जाएतर हिस्से का डिजाइन देख कर नेचरल फिरलिंग आती है कंटेस्टेंट की लिस्ट के मताबिक इस सीजन में 6 सिलेविटीज के साथ 6 जोडियां अगले 100 दिनों के लिए बिग बॉस के घर में लॉक हो जाएंगी बिग बॉस के सभी कंटेस्टेंट पर 89 कैमरों से नजर रखी जाएगी अब दखल का राजनिती स्पेशल मदप्रदेश के मुख्यमंत्री शिवरा सिंग चुनाव प्रचार में जुड़ गए हैं वहीं कमलनात कॉंग्रेस को ताकत देने का प्रयास कर रहे हैं क्या वाकई कमलनात कॉंग्रेस के तारणहार बन पाएंगे सीधे चलते हैं हमारे एडिटर इनचीफ अनुराग उपाद्धे के पास उनसे समझते हैं कि कॉंग्रेस का सियासी गड़ित क्या है नमस्कार अब बात कुछ राजनिती की मदप्रदेश में कॉंग्रेस कमलनात के हवाले है क्या कमलनात वाकई कॉंग्रेस के नात साबित होंगे या फिर कॉंग्रेस की राजनिती और बीजेपी के चक्रिवी में फसकर कमलनात कमल अनात हो जाएंगे बहराल वक्त बहुत कुछ तैय करेगा बहुत कुछ दिखाएगा चुनावी साल है चुनाव एकदम नजदीक है कई सारी ऐसी चीज़े देखने को मिलेंगी जिसकी उमीद किसी ने नहीं की थी मद्द परदेश में पिछले 15 सालों से सत्ता में काबिज भारती जनता पार्टी की सरकार को उखाड फैकने के लिए कॉंग्रिस लाला ही थै यही वज़े है कि उसने कमलनाथ जैसे दिगच वेक्ती के ऊपर दारूमदार तै किया कमलनाथ के पास पैसा भी है कमलनाथ के पास ताकद भी है कमलनाथ के पास राइनेतिक समझ भी है दिगवे सिंग जैसा बड़ा नाम अद्द परदेश में था जोत्रा दित सिंधिया जैसा योगा चेरा भी सामने था लेकिन उसके बावजूद सारी कमान कमानात को सौफी गई लेकिन कॉंगरेस की जो तैयारियां है वैसी नजर नहीं आती जैसी होना चाहिए यही वज़े है कि भारती जन्ता पार्टी कॉंगरेस को उतनी गंभिरता से नहीं ले रही है जित्ती गंभिरता की हखदार कॉंगरेस या विपक्ष होता है कॉंगर्स से उम्मीद की जा रही थी कि वे सितंबर के पहले पखवाले में अपने आदे से ज़्यादा प्रत्याशियों के नाम घोशित करके बीजेपी फता की शुगात करेगी लेकिन ऐसा हो ना सका बताते हैं कि तमाम सारे पेचोख हम आगाय राजनीती में जिस कारण चाहा कर भी कमलनाथ पहली सूची को पूरी शिद्दत के साथ जारी नहीं कर पाए जो नाम तैय किये गए थे उनके लेके कुछ ना कुछ विवाद के हालात थे कमलनाथ अब तक कॉंग्रेस के भावी प्रत्याशियों के नाम तैय नहीं कर पाए हैं अब तक कॉंग्रेस ने सिर्फ 38 वर्तमान विधायकों के नाम टिकेट के लिए तैय किये हैं कॉंग्रेस के इन 38 नामों को आप अपने इस्किन पर भी देख सकते हैं और इन नामों को देखके आप समझ भी सकते हैं कि ये वही नाम है जिनको तो हर हाल में टिकेट मिलना ही था। दिगज कॉंग्रेसी कमलनास से उमिद थी कि वो कुछ नए प्रयोग करके कॉंग्रेसी राजनीती की दिशा और दशा को परिवर्तित करेंगे और वेंट्री लीटर पर पड़ी कॉंग्रेस में जान फूकेंगे। मगर अब तक हालात में बहुत जादा सुधार नहीं है। कुछ जलसे सभाओं को छोड़ दें तो कॉंग्रेस उसी वस्ता में थी जो जैसी हालत उसकी अब से चार महीने पहले थी। कॉंग्रेस और कमलनाथ कुछ नवाशार करते तो मुखमंती शिवरास सिंग के लिए अब तक बड़ी मुसीबत खड़ी हो जाती है। और बीजेपी को भी अपनी राजनीती और रणनीती बदलनी पड़ती। लेकिन फिलाल कॉंग्रेस बीजेपी से कमतर है इसलिए बीजेपी की भी मनमर्जियां जारी है। कमलनाथ चिंदवाडा मॉडल से सब कुछ देखना और करना चाहते हैं। जबकि हकीकत यह है कि मद्यपर्देश में छिंदवाडा मॉडल से भी जादा बहतर बहुत कोछ हो चुका है। जो शायद कॉंग्रेस को और कमलनाथ को फिलाल नजर नहीं आ रहा है। अब बात करें कमलनाथ की आगे की। कमलनाथ अगर शिवरास सिंग के ऊपर लगातार आकरवन करते हैं तो इससे अच्छा दूसरा मौका हो ही नहीं सकता। एंटी इंकमबंसी जहल रही बीजेपी सरकार के सामने भी खत्रे कम नहीं है। लेकिन उसकी सबसे बड़ी सुविधा मुखमंती शिवरास सिंग चौहान का नाम है। जबकि कॉंग्रेस नामों को लेकर ही उल्जहन में है। और ये उल्जहन भी उस शियर की तरह है। वह शियर है कि ना जाने क्या सोच के एहल दानिश ने उल्जहाई हैं जुल्फे हैं। जतनी सुल्जहाऊं उतनी उलचती जाती है। ठीक इस शियर की तरह कॉंग्रेस की हालत है। ये उल्जहन कमलनात के नाम से शुरू होती है। उज्योतरय सिंधिया के नाम के साथ दिगवेज सिंग के नाम पे जाके खत्म होजाती है। मगर नतीजह शिफर है कि अगर कौंग्रेस सब्ता में आई तो कौन बनेगा मुखमंत्री। इस बात को लेकर किसी भी कौंग्रेस के पास। किसी भी कॉंग्रेसी दिगज के पास कोई माकूल जवाब नहीं है। जबकि अब जो जमाना हैं जिस तरह का चलन राजनीती में हैं लोग पहले चेहरा चाहते हैं कि अमुख वेक्ति मुख मंतरी होगा, अमुख वेक्ति प्रधान मंतरी होगा, उसके बाद लोग अपना मानस तयार करते हैं वोट देने के लिए। इस चुनाओं में कॉंग्रेस को 21 होना चाहिए था लेकिन मद्ब प्रदाश में फिलाल वो 19 ही नजर आती है। कॉंग्रेस के अंदर खाने से खबर है कि कमलनाथ ने तकरीबन सो नामों की एक जिताओ उमीदवारों की सूची अपनी समझ से तयार की थी। मगर कॉंग्रेस की भीतरी राजनीती की चलते बच जारी नहीं हो सकी। कमलनाथ समर तक बताते हैं कि अब जल्दी ही तकरीबन 75-85 नामों की सूची जारी कर दी जाएगी। कमलनाथ का भी कहना है कि इस पखवारे वो उमीदवारों की पहली सूची जारी कर देंगे। इस सूची में तकरीबन 75 सीटें शामिल हैं। आपको बता दूँ कॉंग्रेस का मानना है कि इन सीटों में अधिकाश ऐसी हैं जिसमें टिकेट को लेकर किसी तरह के कोई विवात की इस्तिती नहीं है। लेकिन कॉंग्रेस में टिकेट का बटवारा हो और विवात की इस्तिती ना बने यह संभाव नहीं है। क्योंकि कॉंग्रेस के अंदर बहुत कुछ चलता रहता है। कमलनात के लिए गॉलियर, चंबल, मालवा और बंदेल खंड में टिकेट बाटना सबसे कठिन काम साबित होगा। क्योंकि इन इन इलाकों में जोत्रादे सिंदिया और दिगवे सिंगे चाहने वाले बड़ी संख्या में हैं और अगर उन्हें टिकेट नहीं मिलता है तो कॉंग्रेस को कई सारी दिक्कतों का सामना करना पड़ेगा। कमलनाथ और उनके सलाकार भी अभी तक सिर्फ छिनवाडा के बारे में ही सोचते रहें इसलिए जरूरी है कि वह पूरे मद्बर्देश को लेकर कॉंग्रेस की सेहत दुर्स करें क्योंकि समय कम हैं और काम बहुत ज्यादा कमलनाथ के कॉंग्रेस ही कुनवे के हाथ में हैं क कमलनाथ को कॉंग्रेस का नात बनाते हैं या फिर कुछ और खैर फिलाल आज इतना ही आप देखते रहिए दखल न्यूज दखल न्यूज आपके हक में नमस्कार